जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस लेक्चर में मैं आपको ये बताऊंगा कि नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हमने जो जो करना है उसके लिए जो अकाउंट्स हैं, इंपॉर्टेंट अकाउंट्स और टूल्स, वो कौन कौन से हैं, वो आपने डाउनलोड करने हैं या इंस्टॉल करने हैं या उनके ऊपर रजिस्ट्रेशन करवानी, उसके बारे में बात करते हैं। Let me share my screen first. एक तो मेरी स्क्रीन ही कहीं पे गायब हो जाती है, बर्ड क्लाउड वाली कहाँ गई? मैं दोबारा से शेयर करता हूँ यहाँ से। यस, दिस वन। ओके, ये स्क्रीन आपके सामने शेयर हो रही होगी। आपने गूगल पे जाना है डायरेक्टली। गूगल पे जाने के बाद आपने लिखना है GitHub. तो GitHub का अकाउंट आपके पास होना चाहिए पहले। GitHub अपना जो मेन अकाउंट है वो फ्री में बन जाता है, you don't need any kind of pro और सम अदर अकाउंट। तो GitHub डॉट कॉम के ऊपर आपका अकाउंट होना चाहिए, ठीक है। सेकंड आपका streamlit के ऊपर, इसके ऊपर आपका अकाउंट बनाओ, साइन इन बनाओ, ठीक है। आप GitHub के थ्रू बनाएं तो बेहतर है, मतलब साइन इन करें जब तो GitHub के थ्रू कर लें, वो ज्यादा बेहतर होगा। कंटिन्यू विद GitHub कर लें। उसकी रीजन ये है कि आपको GitHub की रेपोजिटरीज चाहिए होंगी टू डिप्लॉय योर एप्स, ठीक है। तो कल को मैं आपको GitHub यूज करना भी सिखाऊंगा, आपकी फाइल्स कैसे आप सिंक कर सकते हैं डायरेक्टली वो भी। देन streamlit के ऊपर आपने कैसे streamlit के क्लाउड के ऊपर चीजें अपलोड करनी है। फिर एक और है Heroku के नाम से, ये क्लाउड एप्लीकेशन प्लेटफॉर्म है और बड़ा ही ज़बरदस्त प्लेटफॉर्म है। You can utilize your upload your apps there as well. इसके बारे में हम सीखेंगे नहीं, लेकिन इसकी जो निटीज एंड ग्रिटीज है वो मैं आपको बता दूंगा, because it comes with the pricing thing. आप अपनी एप्लीकेशन को यहाँ पे डिप्लॉय करके और प्रोडक्शन लेवल पे भी यहाँ पे यूटिलाइज कर सकते हैं पर आवर की बेस पे। So you can actually use the cloud system here. और अगर आप नहीं चाहते इसको यूज करना तो आप सिंपल बेसिक इसका जो फ्री वाला वर्जन है वो भी यूटिलाइज कर सकते हैं। लेकिन streamlit फ्री में आपको काफ़ी ज़्यादा ऐप्स जो है अपलोड करने की इजाज़त देता है। So we will utilize this thing. तो आपने कंटिन्यू विद GitHub करना है इसको, और मैं भी यही करता हूँ। And then we will see इंशाल्लाह टुमारो कि किस तरीके से इन दोनों चीज़ों को मिला के ऐप्स को डिप्लॉय करना है, GitHub सीखनी है और Git क्यों इंपॉर्टेंट है। ठीक हो गया।